Hello everyone, Management Mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे E C R M, electronic customer relationship management. तो नेक्स्ट आप देखते हैं कि इससे रिलेटेड कौन कौन से टॉपिक आप इस वीडियो में देखेंगे। तो पहले हम देखेंगे कि इसका क्या मीनिंग होता है, इसके example, benefits, features, functions, advantages और डिसएडवांटेजेस। इनको डिटेल में देखने से पहले डिस्क्रिप्शन में आप CRM से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। फर्स्ट हम देखते हैं कि E C R M क्या होता है। तो इलेक्ट्रॉनिक CRM एक एप्लीकेशन है जो कि इंटरनेट बेस्ड होती है, टेक्नोलॉजी बेस्ड होती है, जिसमें कि आपके email, website, chat room, forums या कुछ अदर चैनल्स हो सकते हैं जिनका गोल होता है कि आप CRM के ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर सकें। मतलब यहाँ पर आप इंटरनेट की हेल्प से, टेक्नोलॉजी की हेल्प से कस्टमर के साथ रिलेशनशिप को मैनेज करते हैं। इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये होता है। ये बहुत वेल स्ट्रक्चर्ड होता है, एक कोऑर्डिनेटेड प्रोसेस होती है CRM की, ये ऑटोमेटेड होता है और इस प्रोसेस के अंदर मार्केटिंग, सेल्स, कस्टमर सर्विसेज सारी चीजें आप कर सकते हैं। तो E C R M electronic customer relationship management होता है जिसमें आप यूज करते हैं इंट्रानेट का, एक्स्ट्रानेट का और इंटरनेट का, जिससे कि आप इलेक्ट्रॉनिक चीजों की हेल्प से, टेक्नोलॉजी की हेल्प से आप कस्टमर के साथ आप रिलेशनशिप को मैनेज कर सकें। तो नेक्स्ट हम देखते हैं कि इसके क्या बेनिफिट्स होते हैं E C R M के। फर्स्ट आता है improve customer relation, service and support. आप कस्टमर के साथ रिलेशनशिप को इंप्रूव करते हैं, सर्विसेज को इंप्रूव करते हैं, कस्टमर को सपोर्ट करते हैं। इलेक्ट्रॉनिक CRM की हेल्प से आप इजीली एक साथ कस्टमर तक ईमेल पहुंचा सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं, वो सर्विसेज इजीली आप कस्टमर को प्रोवाइड कर सकते हैं। उनकी जो भी क्वेरीज है वो चैट में आपको ईमेल करके तभी भेज सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कस्टमर के साथ रिलेशनशिप को इम्प्रूव करने के लिए। सेकंड आते हैं matching the customer behaviour with suitable offers. आप कस्टमर के बिहेवियर को सही ऑफर के साथ मैच कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपकी इंश्योरेंस पॉलिसीज है, तो आपको पता है कि आप कौन से एज ग्रुप को टारगेट कर रहे हैं, उनके अकॉर्डिंग उनको आप पॉलिसीज के बारे में ऑफर्स भेज सकते हैं ताकि जो भी उनकी रिक्वायरमेंट है उसके साथ आपके ऑफर्स मैच हो सके। नेक्स्ट आता है increased customer satisfaction and loyalty. एक कस्टमर के सेटिस्फैक्शन को इंक्रीज करता है और लॉयल बनाता है। कस्टमर को लगता है कि वो इजीली आपके साथ कम्युनिकेट कर सकता है और आप उनकी जो भी इश्यूज है, प्रॉब्लम है, उनको सॉल्व करेंगे तो वो खुश रहेगा आपसे और आपके प्रोडक्ट ब्रांड के साथ वो लॉयल रहेगा। नेक्स्ट आता है greater efficiency and cost reduction. जो E C R M होता है यह आपकी इफिशियंसी को इंक्रीज करने में बहुत हेल्प करता है और ये कॉस्ट को भी कम करता है, क्योंकि E C R M की हेल्प से बहुत कम लोग आपको लगेंगे जो कि कस्टमर के साथ रिलेशनशिप को अच्छी तरीके से मैनेज कर सकते हैं। तो ये बहुत कॉस्ट इफेक्टिव तरीका होता है। नेक्स्ट आता है इंक्रीज बिजनेस रेवेन्यू। ये आपके बिजनेस के रेवेन्यू को इंक्रीज करने में भी हेल्प करता है, क्योंकि जब आपने इलेक्ट्रॉनिक की हेल्प से CRM किया है तो आपको पता है कि कोई कस्टमर नहीं छूटा होगा, जिनका भी सबका डेटा आपने सबके साथ कम्युनिकेट किया है। तो E C R M के थ्रू आप कस्टमर को बहुत इजीली सेटिस्फाइड कर सकते हो, लॉयल बना सकते हैं, तो वो रिपीट परचेस करेंगे आपके प्रोडक्ट को, आपके ब्रांड को, जिससे कि बिजनेस का जो रिवेन्यू है वो इंक्रीज होगा। तो ये कुछ बेनिफिट्स होते हैं E C R M के। नेक्स्ट हम देखेंगे कि क्या फीचर्स, मतलब कि क्या कैरेक्टरिस्टिक्स या विशेषता होती है E C R M system की। फर्स्ट आता है कस्टमर मैनेजमेंट। ये आपको एक्सेस देता है कि आप सारे कस्टमर की इंफॉर्मेशन आपके पास है, आप उन तक रिक्वेस्ट पहुंचा सकते हो, उनकी इंफॉर्मेशन का यूज कर सकते हैं। मतलब कस्टमर के बारे में आपके पास सारा डेटा रहता है, सारी इंफॉर्मेशन रहती है और आप उन तक इजीली पहुंच सकते हैं। उनके कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी, सारी चीजें आपके पास होती है। नेक्स्ट आता है अकाउंट मैनेजमेंट। ये आपको एक्सेस प्रोवाइड करता है कस्टमर डेटा के बारे में, हिस्ट्री के बारे में, और ये आपको हेल्प करता है सेल्स टीम को कि वो इफेक्टिवली तरीके से उस डेटा का यूज कर सकती है। मतलब ये पूरे अकाउंट को अच्छी तरीके से मैनेज करता है, पूरा डेटा इनके पास रहता है जिनका कि आप यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट। यहाँ पे एक एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजर, मतलब एक मैनेजर रहता है जो कि सेंट्रलाइज डेटाबेस होता है, मतलब उसके पास सारा डेटा होगा और वो उस इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकता है, जैसे कि डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को ज़रूरत है तो वो उसके अकॉर्डिंग उनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकता है कस्टमर के बारे में, और सारा डेटा एक के पास होगा जो कि पूरे डेटाबेस को मैनेज करेगा। नेक्स्ट आता है केस मैनेजमेंट। इसमें आप केसेस जो भी हैं, कुछ इंक्वायरी है, कुछ केसेस है, कोई इश्यूज जो कि अभी तक रिजॉल्व नहीं हुए हैं, उन सारी चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है बैकएंड इंटरेक्शन। ये इंटरेक्ट करता है अदर सिस्टम के साथ भी, लाइक बिलिंग, इन्वेंट्री कितना है आपका, लॉजिस्टिक, वेबसाइट के थ्रू, कॉल सेंटर के थ्रू आप उन सारी चीज़ों के साथ भी जुड़ सकते हैं। नेक्स्ट आता है रिपोर्टिंग एंड एनालिसिस। आप यहाँ पे रिपोर्ट्स को क्रिएट करते हैं कंज्यूमर बिहेवियर के और बिजनेस के क्राइटेरिया को देखते हैं। तो ये कुछ फीचर्स होते हैं E C R M system के। नेक्स्ट हम देखते हैं कि क्या एग्जाम्पल है E C R M का। हमने एक ऑनलाइन रिटेल स्टोर लिया जो कि स्पेशलाइज है लाइफस्टाइल प्रोडक्ट के लिए, जो कि कस्टमर को personalise efficient customer experience provide करता है। वो यूज़ करते हैं E C R M system का पर्सनलाइज मार्केटिंग के लिए, जिससे कि उनकी जो कन्वर्जन रेट है, मतलब जो लोग टारगेट मार्केट उनके कस्टमर में कन्वर्ट होते हैं वो बहुत ज़्यादा है, तो उसके लिए वो पर्सनलाइज ईमेल मार्केटिंग करते हैं। उनके पास एक सिस्टम है जो कि एनालाइज कर सकता है कस्टमर की परचेस हिस्ट्री को, उनका क्या बिहेवियर होगा, वो कैसे कस्टमाइज ईमेल उनको सेंड करेंगे, रिकमेंडेशंस, प्रमोशन, वो सारी चीज़ें वो ईमेल के थ्रू उनको भेजते हैं। फिर आता है कस्टमर सपोर्ट के लिए वो चैट बोट्स, उनकी वेबसाइट पे चैट का ऑप्शन आता है, आप लाइव चैट कर सकते हैं जो कि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आपके लिए अवेलेबल है।
वो आपको पूरी हेल्प प्रोवाइड करते हैं, आपकी जो भी क्वेरीज है उनको वो सॉल्व करते हैं और आपके शॉपिंग एक्सपीरियंस में वो पूरा गाइड करते हैं। तो वो पूरी तरीके से कस्टमर सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। फिर आता है लॉयल्टी प्रोग्राम, वो लॉयल्टी प्रोग्राम्स भी चला रहे हैं, जो उनके कस्टमर्स बने हुए हैं उनके लिए वो स्पेशल डील्स, ऑफर्स, रिवॉर्ड्स चलाते हैं ताकि वो और प्रोडक्ट को बाय करें। फिर आता है सोशल मीडिया इंटीग्रेशन, वो एंगेज रहते हैं और इंटरेक्ट करते हैं क्लाइंट के साथ में ऑनलाइन चीज़ों को पोस्ट करके ताकि वहाँ पे लोग उनके साथ इंटरेक्ट कर सकें। तो आपका क्लॉथिंग ब्रांड हुआ, आप लोगों की जो भी रिक्वायरमेंट है, जिस तरह का उनको डिज़ाइन चाहिए, ड्रेसेस चाहिए, आप वो उनको प्रोवाइड कर रहे हैं। उसके लिए आप उनको ईमेल भी करते हैं ताकि कस्टमर को पता चले कि आप क्या चीज़ें प्रमोट कर रहे हैं, क्या नया है, उन सारी चीज़ों के बारे में उनको इन्फॉर्मेशन मिले। उनको जो भी सपोर्ट चाहिए, जो भी उनकी क्वेरीज है, आप वो भी प्रोवाइड कर रहे हैं। उनके लिए रिवॉर्ड्स या स्पेशल डील्स भी चला रहे हैं, सोशल मीडिया के थ्रू भी आप उनके साथ इंटरेक्ट करें। तो ये पूरे तरीके हैं जिनसे कि आप इलेक्ट्रॉनिक या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की हेल्प से E C R M कर रहे हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि क्या फंक्शंस होते हैं E C R M के। फर्स्ट आता है वेब सर्विसेज। ये कॉम्बिनेशन होता है सारी वेब सर्विसेज का जो कि यूजर्स के पास अवेलेबल है। वो उन सर्विसेज में कंपेयर कर सकता है, कस्टमर, सप्लायर, पार्टनर्स, वो सारे लोग कंपेयर कर सकते हैं कि कौन से बिजनेस की क्या-क्या सर्विसेज अवेलेबल है। फिर आता है ई सेल्स। ई सेल्स एप्लीकेशन, ये भी वेब बेस्ड एप्लीकेशन है जो कि सपोर्ट प्रोवाइड करती है B to B, B to C को इंटरनेट की हेल्प से। तो आप इन एप्लीकेशंस की हेल्प से ऑनलाइन चैनल्स के थ्रू प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं। आपको पता है कि सारे जो बिजनेसेस होते हैं आजकल उनकी वेबसाइट्स होती है, आप वहाँ से शॉपिंग कर सकते हैं। वो डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे भी आपको अवेलेबल मिल जाएंगे, आप वहाँ से भी उनके प्रोडक्ट्स को खरीद सकते हैं। फिर आता है ई मार्केटिंग। ई मार्केटिंग ऑर्गेनाइजेशन को अलाउ करता है कि आप पर्सनलाइज वेब ऑफर्स लोगों को डिलीवर करें, जो पहले ट्रेडिशनल मार्केटिंग होती थी या ट्रेडिशनल चैनल्स के थ्रू मार्केटिंग होती थी। मतलब पहले आप रेडियो में या न्यूज़पेपर में जो एड्स देखते थे, पर अब मार्केटिंग का तरीका अलग हो गया। आपको डिफरेंट वेबसाइट्स पे, सोशल मीडिया पे आपको एड्स मिल जाते हैं, तो आप ई मार्केटिंग करते हैं, तो वो होता है ई मार्केटिंग। फिर आता है ई प्रोफाइलिंग। प्रोफाइलिंग में आप ट्रैक करते हैं यूजर्स के रॉ डेटा को, फिर आप उसको प्रोसेस करते हैं ताकि आप यूजर्स की प्रोफाइल बना सकें। आपके पास जो भी आपके कस्टमर्स है, यूजर्स है, उनके बारे में सारी इंफॉर्मेशन हो, सारी डिटेल्स हो, ताकि आप उनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। फिर आता है e services. E services application बहुत वैल्यूबल रहती है कस्टमर इंफॉर्मेशन के लिए। कस्टमर को सर्विसेज आप प्रोवाइड करते हैं, आप कस्टमर को क्या सर्विसेज दे रहे हैं उनको ट्रैक कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं, और कौन से कस्टमर जो कि आपके एग्जिस्टिंग है और कौन से नए हैं उनको भी आप जान सकते हैं। तो ये कुछ main functions E C R M perform करता है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि क्या एडवांटेजेस होते हैं E C R M के। इसमें आप जो हमने बेनिफिट्स देखे थे वो भी लिख सकते हैं। फर्स्ट आता है मास कस्टमाइजेशन। E C R M की हेल्प से आप कस्टमाइज मैसेज, मतलब आपको जिनके साथ जैसा रिलेशन बनाना है वैसे आप ईमेल्स उनको लिख सकते हैं, जिससे कि लॉयल्टी इंक्रीज होती है। जैसे कि हमने एग्जांपल देखा था इंश्योरेंस पॉलिसी, तो हर एज के अकॉर्डिंग आपकी जो पॉलिसीज है वो डिफरेंट होगी, तो आप हर कैटेगरी वाइज उनको अलग तरीके का मैसेज कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है फॉस्टरिंग रिलेशनशिप विद कस्टमर्स। ये वन टू वन कम्युनिकेशन करता है कस्टमर के साथ में, जिसकी वजह से जो कस्टमर का ट्रस्ट है, लॉयल्टी है, वो इंक्रीज होती है। नेक्स्ट आता है कन्वीनियंस। जो E C R M के हेल्प से आप कस्टमर तक बहुत इजीली पहुंच सकते हैं, जो भी आपकी सर्विसेज है आप उनको इजीली बता सकते हैं। नेक्स्ट आता है quality of services and delivery. जब भी आप सर्विस को डिलीवर कर रहे हैं कस्टमर को, तो आपकी क्वालिटी अच्छी हो, आप सही तरीके से सर्विसेज को डिलीवर कर सके, जिससे कि कस्टमर का जो बेस है वो भी इंक्रीज होगा। तो ये कुछ एडवांटेजेस होते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि क्या डिसएडवांटेजेस होते हैं E C R M के। फर्स्ट आता है difficult to identify and focus on specific business problem. जो E C R M होता है, अगर आपके बिजनेस की कुछ स्पेसिफिक प्रॉब्लम है उसको पहचानना, उसमें फोकस करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि ये सिर्फ डेटा जो आया है उसके बेसिस पे काम करता है, इलेक्ट्रॉनिकली या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे बेस्ड होता है। तो सेकेंड आता है customer may not be tech savvy. जो कस्टमर है आपके, हो सकता है कि वो बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी का यूज़ ना करते हो, तो आप उनके साथ कैसे जुड़ेंगे, तो उसमें प्रॉब्लम आती है। हो सकता है आप ईमेल करना चाह रहे हो, लोग ईमेल यूज़ ही ना करते हो, आप सोशल मीडिया से इंटरेक्ट करना चाहते हो, वो उस प्लेटफॉर्म को यूज़ ना करते हो, तो वो भी आपके लिए प्रॉब्लम्स को क्रिएट करता है। फिर आता है पुअर यूजर एक्सेप्टेंस। जो आपके यूजर्स है, कस्टमर है, वो उस चीज को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। आपने देखा है कि आजकल जो ईमेल्स आते हैं उसमें बहुत सारे स्पैम ईमेल्स आपको डेली मिलते हैं, तो आप उन पर ध्यान ही नहीं देते हैं। तो जो कंपनियां CRM करने की कोशिश कर रही है, यूजर उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। नेक्स्ट आता है network failure may cause irritation to customers. अगर किसी वजह से नेटवर्क फेल हो जाता है, इंटरनेट काम नहीं करता है, तो वो इरिटेशन क्रिएट करता है कस्टमर के अंदर। फॉर एग्जांपल कि अभी माइक्रोसॉफ्ट में रिसेंटली कुछ प्रॉब्लम्स आई थी सॉफ्टवेयर अपडेट करने में, जिसकी वजह से जो लैपटॉप्स थे वो काम नहीं कर रहे थे, उसकी वजह से बहुत सारी फ्लाइट्स नहीं चल पाई, डिले हो गई और कस्टमर को वो सही तरीके से आंसर भी ना कर पाए, कस्टमर भी उनके साथ नहीं बात कर पा रहे थे, तो नेटवर्क फेलियर होने की वजह से ऐसा हुआ। तो ये कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं E C R M के। तो इस वीडियो में आपने देखा कि E C R M क्या होता है, इसका meaning, example, benefits, features, function, advantages और डिसएडवांटेजेस। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.